तो कि यहां पर एक बॉल जिसका शराट जिसका है या बॉल शेप का होता है वह किसी द्लूसरी जिसका चोड़ की तरह होता है या एक शॉक्ष की तरह होता है उसमेंगे जाकर फिट होता है जैसे कि आप इस animation में देख पा रहे होंगे, यहाँ पर एक ball है और यहाँ पर एक socket है, और यह जब दोनों आपस में मिनेंगे तो एक ball और socket joint फॉर्म करेंगे, तो ठीक इसी तरह से हमारे body में भी ball and socket joint होते हैं, for example, जो हमारा shoulder joint है या एक perfect example है ball and socket joint का, हमारे shoulder joint में जो humerus का spherical head ह होता है, यह जाकर fit होता है हमारे scapula के glenoid cavity में, हमारी जो glenoid cavity होती है यह एक small cavity होती है जिसने करण जो हमारे shoulder joint का range of motion होता है, वह greatest होता है, हमारे shoulder joint यह सबसे ज़ादा axis में move कर सकता है, इसको degree of freedom यह बा electrode का comparison में सबसे ज़ादा इसलिए shoulder joint को polyaxial joint या multi-axial joint बोलते हैं, यह कई सारे axis में move कर सकता है, कई सारे actions एक साथ perform कर सकता है For example, हमारा जो shoulder joint है या flexion कर सकता है, या extension कर सकता है, या abduction कर सकता है, या adduction कर सकता है, या rotation perform कर सकता है, या circumduction action perform कर सकता है तो हमारा जो shoulder joint है एक साथ बहुत सारे action परफॉर्म कर सकता है अगर मैं आपसे question पूछी कि हमारी body में और कहां पे ball and shock joint होता है तो आप क्या answer देंगे? सोचिये सोचिये जरा, सोचिये सोचिये हाँ आप सही सोच रहे हैं कि hip joint हमारी body का second ball and shock joint है और मैं आपको बता दू जो हमारा hip joint होता है यह हमारी body का सबसे stable joint है और सबसे strongest joint है क्योंकि इसको बनाया ही भगवान ने इस तरह से कि हमारे upper body का weight उठा सके और जो यहाँ पर आसपास ligament होते हैं hip joint के वो बहुत tough होते हैं और जो hip joint के आसपास muscles होती है वो काफी dense होती हैं काफी large होती है So आज की वीडियो में इता ही हम फिर मिलते हैं अपने next वीडियो में Do like, comment, share and subscribe Thanks for watching, stay healthy, stay fit, bye, जहिन